नमस्कार आज के मुख्य समाचार कल रात को त्रीची के रास्ते से जाती हुई वाइगाई एकस्प्रेस के एक कंपार्टमेंट में तीन लड़कियों की हत्या की गई है तीनों एक ही कंपार्टमेंट में थी इस ट्रेन के उस कंपार्टमेंट को कोड़ाय रोड में अलग करके रोक कर रखा गया है उस कंपार्टमेंट को पुलीस ने अपनी कस्टिडी में जांच के लिए रखा है और जब तक पुलीस की जांच पूरी नहीं हो जाती वो पुलीस की ही कस्टिडी में रहेगा इस वारदात के लिए शक के आधार पर एक संदिक्त को गिरिफतार किया गया है ऐसा माना जा रहा है कि ये कोई बड़ा उगरवादी हो सकता है इस आदमी की जानकारी स्टेशन के CCTV कैमरे से प्राप्त हुई है मुंबई बॉम ब्लास्ट में और हाइदरबाद बॉम ब्लास्ट में दोसों से ज्यादा लोगों की जाने गई थी और पुलीस का मानना है कि उन हाजसों में इस आदमी का हाथ हो सकता है और ये किसी आतंकवादी संगठन का सदस्य भी हो सकता है विदेशी आतंकवादियों के साथ क्या इस आदमी का कोई कनेक्शन है और अगर है तो ये आदमी किस संगटन से जुड़ा हुआ है इस आदमी का ट्रेन में मृत पाई गई उन तीन लड़कियों से आखिर क्या संबध हो सकता है अब तक आपने जो भी ऑफेशल सवाल पूछे मैंने जवाब दे दिये मगर इस सवाल का जवाब एम सारी सर वन इस वांट पाईगी सर रैक्ट फोर्स के चीफ mr. साइफ देन रह्मान आईपैस्ट वन मैं आर्बिड़ पाईगी अओ हुआ, हुआ है वाराँ a bena कtailी सतार अवराँ ववरा हुआ के वारे वप रुवराई कर दो एकर दो कर दो कि गहा है कि अर जा कि अरुबाईबना बड़ अरनी फार्वेट नह जा दो युद्टेर्वे और री नह जलाँ झाल कि अर में जो टुच जैए तो बाले इन खर फेक तो युछ अर झाल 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 आज के मुक्य समाचार ट्रेन में हुई हत्याकान के मामले में सैफुद्दीन रह्मान ने उस आतंकवादी को पकड़ लिया है उससे पूछताच की जा रही है इस गिरफतारी से एक बहुत बड़े हादसे को रोका जा सका है आगे की जानकारी के लिए चलिए चलते हैं हमारे समवाद दादा के पास ए बड़े आजमी बाहर निकल आज हम दोनों में से कोई एक ही रहे गया मैं मैं देख लोगा तुझे हां बाहर आजा बाहर हां अने निकलता क्ले चलो मुझे अपने आपको समझता के यह हैं हां मेरे उपा जो गुस्ता था उसे उतारने के लिए बदा ले लिया ना है मेरे एरिया में होई हत्या की जाँच करने का काम सहफद्दीन को दे दिया जिससे कि कहीं मेरा नाम ना बढ़ जाए हैं सुनो एलेक्स हैं तुम मेरे गाउं के हो इसलिए तुम्हें माफ कर रहा हूं अपनी मर्यादा मेरा हो समझ गया हम मुझे ब्लैक मैल कर रहे हो खुफिया एजनसी ने मुझे खबर दिया वो तुम मुझे बता दियो कि और मैं पकड़ लूँगा तो मेरा नाम हो जागा यही सोच के ना हैं तुम्हारे पैर के नीचे का साफ हूँ अब मैं तुम्हें दिखाता हूँ तुम्हें बेज़द करके छोड़ूंगा वैं वैगाई एक्सप्रेस में तुने सफर किया और उसी के एक कंपार्टमेंट में तीन मॉर्डर हुए उन तीन ओ लड़कियों से तेरा क्या संबंध है और किस लिए तुने उनका मॉर्डर किया है मैं तीन को मारने नहीं आया बलकि मैं यहां पर तीन लाख लोगों को मारने के लिए आया हूँ छोड़ा सा भी प्लाश्ट होता तो तुम लोग फोर्स लगाया फोर्स लगाया करके हंगामा मचाते हो कितनी बार फोर्स लगाओगे तुम तुम्हारी फोर्स को चीर कर त तरह आचुका हूं ऐसे ही एक्सप्रेस में घुसा वो भी तुम लोगों की आखों के साबने सेफद्धिन देखता हूं तुम मुझे कब तक क्यात करके रखता है तेरे जैसे ऑफिसर मेरा कुछ नहीं बिगार सके तोगर तुने साबित कर दिया कि तुग गंदी नाली की सर वो जो आ रहा है ना वो एसी कोच का अटेंडर सुन्दरम है जिस दिन वाए गए एक्सप्रेस में खोन हुआ था उस दिन यह ड्यूटी पर था हूं पैसेंजर्स को लुभाने में ये बहुत एक्सपर्ट है सर पचास उरुपे तो टिप्स लेता है बॉटल सिग्रेट स सबका बंदोबस्त करता है यह जिस दिन कंपार्टमेंट में खोन हुआ उस दिन की सारी डिटेल्स इसके और केश्व टीटी के पास से मिल सकती है इसे ज़रा प्यार से अंदर डालो हाथ मत लगाना ठीक है सर ओके हम तुम्हारे फ्रेंड्स ही थोड़ा बोर हो रहे थे तो हम लोग यह घूमने चले आए तुम उनके बारे में कुछ जानते हो गया बोल दे बच्चा जल्दी बोल ना मुझे कुछ नहीं मालूम सार है सच सच बता दे यह रैक्ट है रेलवे एंटी क्रेमिनल टास्क सर मैं मैं कहाना मुझे कुछ नहीं मालूम जिस ऐसी कोच में हत्याय हुई उसमें कुछ पैसेंजर्स ऐसे थे जिने तु भूला नहीं है मुझे ऐसा लगता है तू भी यह बात जानता है इसलिए बिना कुछ छपाए वह सारी बातें चुप-चाब बता दे नहीं तो पुलीस को जानता है ना कि अल्लू की तरह घुर रहा है उस दिन वाइगाई एक्सप्रेस ट्रेन के एक एसी कंपार्टमेंट में ट्यूटी दे रहा था उसमें एक केबल में तुल्सी मणी नाम की एक पैसेंजर थी बी केबल में फिल्म एक्ट्रेस सपना प्रिया और उसकी बहन केबन में बालो बाव वीरप्पन और मा अविकवीरपण और उनकी बगल में टीवी रिपोर्टर यामनी चंदरशेखर की सीड थी और डी केबन में थी डॉक्टर की टीम अजय माध्यी दीपक मुर्ली ये केबिन में स्ट्धोरी राइटर कार मेगम और रेलवे पुलिस ए योपी पैना हुआ चमा था टीवी देखने के बाद पता चला कि वो कोई बड़ा उग्रवादी था भी केवें में हीरोईन थी जिसमें रात को एक लड़की गई और उसके बाद गाड़ी चल दी अरे यह क्या कह रहे हो कितने लोगों के पास जूटे हुए जाना पड़ता है शूटिंग की जगा बार बार बदलते जा रहे हो कुछ समझ में नहीं आ रहा है हेलो जरा होल्ड करना वाड़ इस सीट नंबर मेडम कुछ भूस रहे है सिक्स ओ अच्छा अच्छा बैच जाओ यह है हेलो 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 यह फेमस अक्ट्रेस अपना परिया और मैं इसकी कजिन सिस्टर इसका साथ कुछ में ही देखती हूं हाँ यह मैडम मेरी वाइफ है क्या तुरुल कोई तो हुआ जाओ आरे अरे सुनों एकड्雄 हाथ खेलोगे मेरे साथ जब तब पत्य खेलने के लिए नहीं खेल सकता है तेरे जैसे लोगों के इसली आशीलमाय से PM से shout मेरे माँ दुनिया की सबसे प्यारी माँ हम सभी के सभी लग पती बन गए सिर्फ और सिर्फ यह पत्ते खेल का हमारे खांदान का बच्चा-बच्चा-खिलाडी और उनमें किंग हूं मैं केशव आपकी वेस्ट फेमिली किया कंदर कर ले हेलो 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 कट गया क्या मैं डबल चार्च करूंगी प्रोडक्शन वाले को सिर्फ दस रुपे का रिचार्च कर रहा है मैडम कंबल कितने का है यह फिरी है अरे फिर सब रख दो हमारे काम आएगा ना मैडम आप लोग कौन है तुमने हमें पेचाना नहीं बताती हूं यह अरे तुम क्या हस रहे हो यहां पे कोई कॉमेडी शो चल रहा है क्या इसके लिए कोई डिस्ट्रिब्यूटर डूणना पड़े का कॉल करते हुआ कि हुआ है कि सीट नमबर वान तुलसी मनी सीट नमबर टू मनी तूलसी है अननर तो एक ही मनी तो दूसरी मनी कहांगे है मतलब आज और एक वेकेंट बर्थ मिली गई या बात कींग वेकेंट पर्थ का मतलब इंकम तो आज नई नोट की नेंगे येस, कमें, अरे, अरे देखकर सर, कभी-कभी ऐसा हो जाता, तो आदत सी हो गई है, आपका नाम, तुलसी मनी, तुलसी मनी, तो ये मनी तुलसी का है, वो भी मैं ही हूँ, असा कैसे हो सकता है, दो लड़कियां और एक ही नाम ऐसे कैसे चलेगा काम, कुछ बताओगी, मुझे अरे वा, तुम्हारे पेशे में पैरों की जरुद पड़ती है, और मेरे पेशे में हाथ कि तो हो जाए, दो दो हाथ, सर, प्लीज डिस्टब मत कीजे, मुझे प्राइवसी चाहिए, बोला था ना, क्र recite, excuse me, sir. हा, भोलिए, क्या चाहिए? ये केबिन मुझे नहीं चाहिए, मुझे कोई दूसरा केबिन दे दिजिये, अरे क्या बात कर रहीम्लें तो फिल्म स्टार सपना परियाे ट्रेवल कर रही उस से बात करते विए अपना वक्त बिता सकती हो ना देखिए मेडम ये और लेडे सीजन चल रहा है नियां उलडेडी फुल है तैशोव है यह किसी फिल्म जैसा सस्पेंस है आधा समझ में आता है और आधा बाउंसर हो जाता है अब महर्वानी करके मुझे मेरा काम करने दीजी आप अपने कोच में जाए ना अरे आपको कमा से अलर्जी है क्या मैडम सोरी प्लीज और शॉरी जो जो कि आता है अब बोलो और नीद आ रही है ओपर के बर्द पर सोने जाहूं या फिर नीचे के बर्द पर वैसे भी तुम्हारे खराटें से हमें नीद नहीं आएगी तुम उपर ही चले जाओ क्या करें हो सीधे बेटो घर में खटिये पर सो जो कर आदत पड़े है और आपर जाओ तुम्हाराम से यहीं पड़ला सॉरी हां सॉरी हां सॉरी गल्ती से मिस्टेक होगी है वही है पर आप सब्सक्राइब अप्टिश्ट तो मुझे बदा दें अब करें आप आप वेलकम Mr. TT, आप आप पिर से स्पेशल गेस्ट पर माइ बर्दे त्मार भर्ट भर्ट एगा मैसी करें सब्सक्राइब कर दो काड़ के बीच जो कर आता है ठीक वैसे में आता हो नाम है किंकेशा थेंक यू मो देवी नहीं माध्वी नाम है इसके बड़े कि दिन पर आप अरे पुरा क्यों मानते हो प्तंग हो गया इसलिए नाम भी गलत निकल गया सर मजाग बहुत हो गया एक फोटो खीच दीचिए पीनी के लिए कुछ मिल जागा तुम्हें और खुश हो जाओंगा कॉफी नहीं चाहिए नहीं चाहिए नहीं चाहिए एपल जूस नहीं चाहिए तूबैक विस्की आओ लेकिन सोड़े के साथ नहीं चाहिए प्रोडक्शन मैनेजर रेटी का फोल है हलो नमस्कार आप अच्छे है ना हमें भूल गया नमबर डिलिट हो गया हाँ लोकल शुटिंग कहाँ अब तो सिर्फ और शुटिंग ही अभी चैनल एरपोर्ट पर ही है हाँ सच्किन रही हूँ हम लोग तो ट्रेन है अभी हम लोग मुंबई जा सब डेट्स मांग रहे हैं अब मैं भी क्या कर सकती हूँ अब आपको क्या बताओ सर इस वक्त सिर्फ अपनी बेबी ही टॉप पर है सर बाकी हिरो इसकी तो बैंड बच गई है अपनी बेबी की तो बात ही अलग है बहुत प्रिया तुमारा कम थोड़ा अच्छे तरीके से ह सब्सक्राइब करके सारे काम को बिगाड़ देगी क्या कर रहे हैं मुझे पिए तो एक जमाना हो गया है सुनो मुझे एडवांस देने वाले तुम पहले प्रडूसर हो इसलिए मैं तुम्हें जेल रही हूं और तुम पे तरस खाके मैंने तुम से शादी भी कर ली आप च सब्सक्राइब को आप हरे थे वगया-प। गो कि क्रेंटे नेशन 스च पर यह संदूं को मैंने बहुत आच्छा नाम है तुम्हाँ बॉघ कोश्कर अज्म में तुमें बहुत अच्छा नाम है तो अ बता मैं ऑज्べना नहीं तुम्हारे बगल वाले केबिन में ट्रैवल कर रहे हूं वह हिरोईन सपना प्रिया है मैं उसकी कजन सिस्टर हूं मुझे जारा चाकु चाहिए था मैंने मेरे पदी को चाकु लाने के लिए बोना था लेकिन मैं बहुत ही बुलाइकर है सीरियस्ली सिली फैलो सिली फैलो प्लीज आप मुझे ये चाकु देंगे बेबी को ना फ्रूट्स काने है बच्ची और मैं इंग्लिश में मुझे सिफ यही वर्ड पसंद नहीं है तुम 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 भी ना चाहते हैं तुम भी ना तुम भी ना तुम भी मेरी आंग में कितनी जोर से गुंसा मारा और पीट वेवी बे मतलब आपको मारा है यह पागल नहीं है सर मेरा एक ही बेटा है बता नहीं ऐसे कैसा हो गया सर यह हमेशा कुछ ने कुछ गर्मन करते नहीं सर इसे पागल लेता हूं यहां सी पागल किसे बोल रहा है इसलिए छोड़ लाओं अरे कभी मेरे गाव मेरा तब तुझे पताऊंगा मैं तू वहां से वापस जिंदा नहीं आएगा बात कर रहा है उपर चड़ जा बैटे उपर चड़ आराम से प्यार के चक्कर में पढ़ गया इसलिए इसका असा हाल हो गया तेटे का दर्द भाप ही समझ सकता है पढ़ाया क्या जाने है एक बाप ही अपने पेटे को बेडिया बाद रहा है पदा नहीं भगवार ने अज़ा क्यों किया कोई प्रॉब्लम है क्या एनी हेल्प मैं अटार्ण को मैं स्मार वार कहặt लोगने हा टोय कर्यों प्रॉब्लम कि अंगे कर दो अटॉपल्स अन्वम इससे अलगें हों चाईियोगार अंगे अंगे वित थाई है आन सतस्वा सोरॉ पीने को कुछ आइए तो आगले सेशन में बॉले लोगते हैं मंगवा दूगा वो नहीं सर मोबाइल नंबर चाहिए था तो लो ना 944-0737-44 आपका नहीं सर वह वहां पर फोन पर जो बात कर रही है ना उसका इरोईन की कबिन वाली शीज माई क्रोस रेलिटिव सर हम तुनों की वीच कुछ मिसंडरस्टेंडिंग हो गई है अगर उसका न परफॉर्मेंस परफॉर्म करने का यही सबसे अच्छा माउका है में जो पोडियों मोसन नहीं है जी कहिए इस ट्रेन में आप एक पैसेंजर हो लेकिन मेरी हाला तेक बिखारी जैसी है ओल्ड़ण होल्ड़ण होल्ड़ण मुझे तुमारी हेल्प चाहिए क्या बात है बत एक साथ हो गया है एक केस जानलेवा है डॉक्टरस ने भी हाथ खड़े कर दिये बोला तुम भी अपने हाथ खड़े करके उपर वाले से दुआ मांगो पर उपर वाला तो बहुत दूर है मैं तो बस कोशिश कर रहा हूं कि अपनी बीवी से बात कर सकूँ पर मेरा फोन का अपनी शार्ज खट्म होगा या यह डड़ हो गया इससे पहले कि वह डेट हो जै मैं उससे बात करने के लिए तो से अपना फौन दे हो तो मैं मेरी डेड होने वाली भी मिंसे बात कर से जाय को सर्ट ऑल एलीजे बात कर लिजे तुम कितनी अच्छी हो कि यस एक्सक्यूज मी थेंक्यू मैडम इसो के बुखार एक सो साथ डिग्री है अऑ प्लीस पिचजय नदीजी सब का मुझे करना परता है यहां के कोई नहीं है क्या हुआ क्या हुआ क्या हुआ बेबी तुम्हें क्या हुआ कोड़ाई कनाल तीन बजे आयूई ट्रेन वहां से साड़े पांच बजे निकली दस मिनिट में निकलने वाली ट्रेन ठाई घंटे लेट इसका करांग गया है नएया ट्रेक बन रहा है ना मेंडिने से काम चल रहा है इसलिए लेट होगे हैं पहले वर सत्या अढ़ा देखने वाला था आजरा आजरा जल्ली अजलीओ माद्वी ृजलीओ वाद्वी चॉड़ा क्या भाद्वा चिल्लीओ नहीं कि इसे एक थे एंदा कोुछ के लिए यह ठोटेसे लोड़के बीतितके अटली अटिया सब्सक्रा किया आ? ऑु यह प Kerry सेओधिल तेमो धिस 91 गुर्केकर यह रहीं रुडलो है इससे पांटेका? गीर आपडलो सेघंश मोख्या नहीं अडिको dal से अटिया है प्टोर्दश क्ली एंसरों करने लो उनक्या शाहिए फब विल्हा और कोशीरे थान湖 कर सा का कि वलीung विल एंसरों 2 लिह ृा है इस कंपार्टमेंट में ट्रेवल करने वाले सभी लुगों को सिक्यूर करके रखाऊं सर सर ट्रेन को रुखवाने का अधिकार हमें नहीं है इसलिए हमने इस कंपार्टमेंट को यहीं पर रोब कर ट्रेन को आगे भेज दिया है सर पैसेंजर का नाम सर यह मिस्स तुलसी मनी चन्नाइटू मद्रोई पैसेंजर यह खुदकुशी है बार्थ नंबर शिक्स विक्टिम का नाम राधी का राइट सही है सर उस लड़की में थोड़ा जान बाकी था उसे किसी तरह बचा लेंगे यह सोचकर मद्रोई हॉस्पिटल लेकर गएं सर चाकू से खून करने वाला कौन है भागल को क्या ट्रीट क्यों देनी हूँ मैं अची तरह से चांदता है तुझ से जैसे डील करना है वैसे डील करूँगा सर दी के बिन में चार डॉक्टर्स थी सर हमने इंक्वारी के लिए ही इस लड़की को यहां बिठा कर रखा है सर शी इस आल्सों डॉक्टर्स सर इसमें ट्रैवल करने वाले चार लोग है बाकी के तीन लोग कहां है सर उस लड़के में थोड़ी सी जान बची थी तो उसे वो लोग होस्पिटल लगे गए सर यह सब क्या है बलून चिप्स यहां कोई पाटी वाटी चल रही थी त्याग राज यह सर सर दो नो वाट है इन लास्ट नाइट नाइट यह सब नहीं चाहिए कल रात को इस कैबिन में क्या हुआ यह बताओ यह बताओ यह क्वेश्चिन तुम चार लोगों ने दारू पीने के बाद उस लड़की का गला काट कर उसका कूल पिया क्या तुम ड तंके का यह दिखा एट यह बताओ इस चोटी डॉक्टर को अपने वेटिंग रूम में ले जाकर आराम से बैठाओ जाओ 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 तीन पेसंजर्स और सर एक्सक्यूज में मैं नहीं आपक्राइब देख्षा पर एक आदमी पर मुझे शक है तो एसे सर्जिकल चाकु से मुझे पारा एक तुम्हारी कहानी में लिखा है मेरा थोबड़ा देखकर ऐसा लगता है कि मैं औरीजनल राइटर हूं लेकिन मैं तो नॉवेल पढ़ पढ़कर उसकी कॉपी करता हूं विज़त से कॉपी करके लिखने से अगर यह हालत है तो बिज़ती से कॉपी करके लिखने से क्या होगा अगले नॉविल का नाम रखूं राइक्टर को देख रहे हो ना दिमाग लगा कर बचने का प्लान बना रहा है अपनी डुप्लिकेट स्टोरी पेपर्स के साथ रख ले पुलीस वालों को दिखाना मत रहे है यह लगेज किसका है वो वो लड़की काविया का है सर काविया नाम की कोई लड़की इस कंपार् अब मुझे थोड़ा याद आया सर वो दिखने में लारा अनुष्का माधूरी जैसे दिखती है सर चार्ट में यामिनी चंदरशेखर का नाम लिखा है मधुरई तरका टिकेट है उन्होंने इस केमिन से किसी से एक्सचेंज करके ट्रेवल किया है बट शीज मिसिंग सर क्र सर को ले जाओ और इन्हें आइस वाटर से नहला आइस वाटर से नहला खेला का नाम पेपर में पढ़के मैं डर जाता हूं सर चलो जाओ जाओ आगे बोलिए बी केबिन में हाँ सर लेकिन वह लोग स्टेशन आने से पहले ही उतर गए मेरी बात मानो जोतिका मैं जो कह रही हो से सुनो इस हालत में उसे ना देखो तो अच्छा है मेरी बात मानो जोक्टर मुझे एक बार दीदी से मिल ले दीजिए ठीक है जाए झालओी झालओएू कि आजए आजए यूरे इन क्रेटिकल स्टेज मैन वैगई एक्सप्रेस का केस आतंकवादियों का केस होगा मैंने सोचा था लेकिन उस केस में तो हमारे उपर शक्किया जा रहा है उस केस की जाँच अब इंस्पेक्टर मान भंजन नहीं करेंगे बलकि उनकी जगह रैट के सेफवदिन रह्मान करेंगे किसी विवक्त हम गिरफ्तार हो सकते यूनो कि लो कॉल आ गया हलो कि यह सार हम बुरी तरह से फंस चुके हैं मैं रेलवे में लाइन मैन हूं साब ड्यूटी के वक्त मुझे पट्री के पास ही लड़की की लाश्ट मिली थी हलो ब्रदर या आओ यह सर्शाम यामिनी का बॉइफ्रेंड यामिनी मेरे साथ चैनल में काम करती थी सर उस रात मुझ से यामिनी आखरी बार बात की अग्रवादियों के बारे में कुछ बताया था नहीं सिर्श तू बड़ा आतंकवादिय ऐसा कोर्ट में दिखाऊंगा तेरा मकसद क्या है तुझे हैंडल करने वाला विदेशी कौन है यह मुझे पता होना चाहिए सैफोत देर अपनी कस्टडी में रखकर तू सारी जनकारी निकलवा लेगा क्या या फिर मुझे कोर्ट को सौप देगा सपना मत देख अगर ऐसी नौपत आई तो या तो तू मरेगा या मैं मरूंगा तेखते हैं कौन क्रांतिकारी है तू तो बस मैने भर घंटी बजाकर पगार लेने वाला एक नौकर है एए ओफिसर मेरे पीछे कितना बड़ा निटवर्ग है तुझे अभी नहीं पता आतंकवादी और चोर में कोई फर्क नहीं होता है पैसों के लिए चोर किसी के भी घर में घुश जाता है उसी तरह एक आतंकवादी भी पैसों के लिए किसी का भी कतल कर देता है ऐसा कोई बे ओगरवादी चोर ही होता है वो कोई क्रांतिकारी नहीं हो सकता एक क्रांतिकारी का एक मकसद होता है एक ओगरवादी का कुछ नहीं होता है वो सिर्फ जहर उगलता है पुप्पे में जो लोग थे उसमें हीरोईन स्वप्न प्रिया उसकी दीदी अनुराधा अनुराधा का हस्बेंट पावडा स्वामी और एक पैसेंजर राधी का इस सर इंस्पेक्टर मान भंजन कहां है वो तो कावर लेकर जा रहे थे सर मैंने रास्ते से उन्हें बुला लिया चलो चल कर देखते हैं उसने इस केस में क्या जाच की है नमस्ते सर वो आपके बारे मे आप मुझे उल्टा सीधा ना कह दे इसी लिए मैंने भगवान के पास जाकर मन्नत मांगी है सर और यह माला पहन कर घूम रहा हूं जरा इन्विस्टेकिशन रिपोर्ट देंगे बहुत बद्मसीब है वो लड की सर्जिकन लाइफ से सर पर दो इंच गहरा गाव किया है सर अ दो आफेंस अगेंस दे यूमन बोडी राइट यस सर पर उसका दिल तो धाड़ा करा था शेस ब्रेंड़ अहां शी वाज़ ब्रेंड़ यहां पर मोटिव दिखता है मौत होने के पीछे सेक्शन 307 अटेंट टू मॉडर क्या वो मेंटल बल्लू या या फिर वोग्रवादी अब मुझे कुछ समझ में नहीं आ इसलिए मैं चला गया था उपर वाले ने कहा ए माल भंजन जाकर अपना काम पूरा करो और मैं चला आया है त्याग राज सर हालो स सारे एविडेंस इसमें हिफाज़ात से रखे हुए है ये है वो चाकू जिसने राधिका को मारागी है ये तो ऑपरेशन करने वाला सर्जिकल नाइफ है सर हाँ सर जी डी कैबिन में डॉक्टर्स का एक ट्रूप ट्रेवल कर रहा था उन लोगों से हीरोईन की बड़ी बहन ने फ्रूट काटने के लिए उनसे सर्जिकल नाइफ मांगी और ये चाथ हो उसके पास कैसे पहुचा अपासर वो धार वाले चाकू के पीछे बालु और प्रिया की लव स्टोरी शुपी हुई है सर उस बी कैबिन में ट्रेवल कर रही लड़की स्वप्ण प्रिया वह बालु की पुरानी लवर है सर्फ मालु से पूछताच करने पर उसने बताए कि इसने मुझे दोका दिया पर उसके बातों में कितनी सच्चाही है यह बात तो मैं नहीं बता सकता सर और यह राधिका का ताथ जो इस पॉर्ट पर गिरा हुआ कि सर जी यह केस नूडल की तरह लजगिया है इसका सिर किधर है पूर्च किधर है कुछ पता नहीं अपने तीस साल की सर्विस के अधार पर बताता हूँ यह केस इंपॉसिबल है सर ट्रैवल टूर चन्ने टू मदुराई तुलसी मनी अड़्यार ने डैंसिंग क्लासिकल डैंस स्कूल में सी किये सर सर यह लड़की जो है ना रेलवे बोट चेर्मन मिस्टर करीगोलन सर की क्लोज रिलेटिव है इसलिए तो इस केस को जाज करने के लिए सिर्फ आपको ही चुणा गया है सर पर सर इस केस में जाज करने की जुरोत ही नहीं पोस्ट मॉटम रिपोर्ट में ये साफ साफ लिगा है कि फासी लगाने की वज़े से ही ये मौत हुई है शरीमान मान भंजन, चैन्नाई में फासी लेने के लिए जगे नहीं मिली तो आगई बहगई एक्सप्रेस, फासी यहां ऐसी केबिन में लिए है, ऐसा सोच रहे हो ना तुम कुछ लड़किया ऐसी होती है सर, उनकी काम ना होती है कि मरते वक्त भी वो ऐसी में ही रहे सर, सिंगल केबिन में एक आदमी दो टिकट लेकर सफर कर रहा है तो बात बिल्कुल साथ है सर, पूरे सफर में उसके साथ कोई नहों ऐसी प्लानिंग करके, वो इस ट्रेन में फासी लगाने के लिए आई सर आपका मतलब ये खुदकुछी का केस है? मैं दावे के साथ कहता हूँ ये खुदकुछी है ये खुदकुछी नहीं है तो फेर? ये वेल प्लान्ड मर्डर है मर्डर कैसे है? कहानियों में, किताबों में और सपनों में जैसे परियां आती हैं वैसे ही मेरे घर में भी एक जीती जागती परी थी तोलसी मणी ये पिंड़ दान उसी के लिए है शी वाज मैं सिस्टर इनलो मेरे बेटे का वो मा से कम खयाल नहीं रखती थी जिस गले में मंगसूत्र पहना जाता है उसमें फांसी का फंदर डालिया वैसे प्रॉब्लम क्या थी सर उसने किसी को कुछ नहीं बताया क्या परिशानी थी क्यों ये फैसला दिया कुछ पता नहीं चल पाया तुलसी मणी अपनी दीदी की मौत को बरदाश्ट नहीं कर पाई होगी इसलिए खुद कुछ ये कर लिया आपको किसी के उपर शक है क्य अलक्सेंडर रेलवेए एस पी जिस ट्रेंड में तुलसी मणी ट्रेवल कर रही थी उसमें वो भी था जरूर प्लान करके उसने ये सब किया उसका मेरे ओपर जो गुस्ता था वो उसने उसके ओपर निकाला उसी ने ये कतल किया है इंस्पेक्टर मान भंजे ने भी एक रिपोर्ट दी है उसके मताबे किया खुदखुशी है लेकिन अगर मेरे हिसाब से कहूं तो इट कमस अंडर आईपी सी 302 सुरी सर एलेट हो गया वै टीटी किंग केशव सर शी कूपे से यामिनी को इकूपे में क्यों ट्रांसफर किया बोलो मैं पास किया हूं उस लड़की से पैसे विली है अमेने यह बात कैसे बताओं कि मने यह क्या पढ़ रहा है वह लड़की क्या है सर यह इन यह आउट यह इन यह आउट आप किंग आ गया लेकिन तो अकेले क्यों आया किंग को भी तो साथ लाना चाहिए था लगता कुइन आई आई यह चली आई यह दो दो हाथ खेलते हैं ना खेलते हैं सर लेकिन उससे पहले आपको मेरे एक छोटी से हेल्प करनी होगी सर अरे इसलिए तो मैं यहां हूं बोलो क्या हेल्प चाहिए सर मैं परेशान हो गई हूँ वहां उस के बिन में बहुत वी डिस्ट्रबंस ह आप पहरबानी करके मुझे किसी दूसरी के बिन में एज्जेस कर दीजे ना सुनिये ना आपके सर पर थोड़े बाल कम है लेकिन इस टीसी के काले कोट में आपने बॉलिवूड के सूपरस्टार गोविंदा से कम नहीं लग रहे हैं सर वह क्या है कि मेरे डिपार्टमेंट में इसवक सिर्फ दो ही लोग रह रहे हैं टीटी के पावर दिखानी पड़ी पॉलमी आल्डू सम्थिक या मिनी चंद्रशेखर तो क्या वो उन तीनों लोगों के साथ ट्रावल करने के लिए मान गई थी सर तीन नहीं वो दो लोग ही थे सर तू ही है वो तीसरा शक्स जादा होने की वजए से उन्होंने आपनी वीव को एक्सेल लागी समझ के छोड़ दिया था मुझे तो यह अकेली मिला तो ने जो प्लान किया उसमें एक दो गलती नहीं तीन है तीन टिकेट में फ्रॉड किया एक पैसंजर्स को डिस्टर्ब करके जुआ खेला दो और इस उसके हाथ से यह कपड़ा मिला जो एक एविडेंस है जिस कंपार्टमेंट में कतल हुआ उसमें सिर्फ दो ही लोग सफेद कपड़े पहने हुए थे एक तू और दूसरा एसी एटिंडेंट सुन्दरम है किंग तुम दोनों हम लोगों से बहुत राज चुपा रहे हो है अ और ना हमें दूसरे तरीके अच्छे से आते हैं कि जबान भूल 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 अपना बता सच क्या है नहीं तो ताश पिस्टे के लिए हाथ नहीं बचेगा उस रात को विलिपरम स्टेशन के जाने के बाद मैं सुन्दर को ढूंदते हुए आया था तो सुनना सर आप कौन है यह फर्स क्लास बोगी है मालूम है विलिपरम में चाय पीने के लिए उतरा था फ्रेन चलने लगी तो यहां आ गया अचा ठीक है ठीक है चलेगा अगले स्टेशन पर उतर जाना हां तब तक हम दोनों एक-एक हाथ खेलने क्या बोलते हो है पुलिस व पुलिस है क्या सर सॉरी सर सॉरी सर आप स्पोर्ट्स कोटा वाले पुलिस हैं क्या रावडी कोटे से हैं ऐसा कोटा होता है मैंने तो आज तक नहीं सुना है हलो मुझ्रिम और गवाद दोनों एक ही जगे पर खड़े हुए मैं यह जानना चाहता हूं कि तुम लोग चैन नहीं क्यों जा रहे थे मेडिकल कॉलेज में डॉक्टरों की कॉन्फरेंस थी ना सर इसलिए हम लोग वहां जा रहे थे कॉन्फरेंस सर जी यह सब लोग पी कर डैंस करके मज़े ले रहे थे एजुकेशन टूर के नाम पर पिकनिक मना रहे थे यह लोग अभी मुझे कुछ जानना है वेगे एक्स्प्रेस डिसेंबर 15 उस तारिक को राधिका के साथ हाकिर हुआ क्या था तुम लोग उस दिन टी कैबिन में थे तो फर राधिका का बलड तुमारे हाथों पर कैसे लग यह सर राधिका की जान बचाने के लिए दीपक और मूर्ति उसे हॉस्पिटल उठा कर लेके गये थे सर अजे रास्ते में उतर गया था उठा थे समय यह हमारे हाथों में हुए हो डॉक्तर अजे गहरी नीन में सोती हुई राधिका के सिर में दो इंच अंदर तक तेरा सर्जिकर नाई फसा हुआ था तक क्या यह कर्टू तेरी है सैफुत दीन मेरा बैग्राउं जानता भी है जो भुझे टॉचर कर रहा है अजे तुझे छोडूंगा नहीं डो आओ यह इन लोगों को पहचानते हो तुम कैसे बूल सकता हूं सर मुह में केक डालकर बेवकू बनाने वाले को कैसे को भूल सकता है सर कोट सूट बूट पहनने वाले टीटी को इरोंने बुर्जी पराथे वाला बना दिया सर तकले जल्दी करना कितना टाइम लगा जल्द चिंदिकल अगर वह थे ल वहीं पर उतर गया होता तो तो आजएअजय करके चिलती नहीं आजे जल दिया हूँ आजे योर वोईसेज आर एविडेंस सर प्लीज सर मेरी दोंट लाइ डूंट एक्ट स्मार्ट कतल होने के समय यह भी केविन में तुम्हारे साथ ही ठाए जब माहौल बिगड़ गया तो तुम सब लोगों ने जानबूचकरी से बचाने की कुशिश की अमाय राइट सुन आफिसर मुझे बचना होगा तो मैं बच ही जाओंगा तू मेरा कुछ नहीं बचाड़ सकता अजे पैसों के बलपाज ज्यादा कूदा मैं डॉक्टर को ही च अधिका का होट काटने वाला पागल कुट्ता कान है यह मैं भी जानता हूं तू भी जानता है कतल के इस केस में जब जाज परताल होगी तो तेरी सारी डॉक्टरी निकल जाएगे कि अधिक तर नहीं क्या अंदा है क्या लेच उतर सबस्क्रदी जाएगे है क्या जाएगे क्या जाएगे क्या जाएगे क्या क्या युण क्या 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 कर दो कर दो बसकते ही नहाँ उल टुज है तो पिस कर दो नहाँ कर दो जुज है कि पॉघम ट्रूप नह अजबगा हु़ा वगा लृव्या अं किक अाहल हुआ हुआ पाल न और भुटीž हुआहाँ संट ED रिकित इडार कि अढार कि अढार कि अढार व ए ठाए जिए पेड़ वह के समाचार वैगई एक्सप्रेस में जो हत्याएं हुई थी उस केस की जांच के तोरान केस में एक नया मोड आ गया है इस केस का मुख्य आरोपी विदेश भागने में सफल हो गया लेकिन अफवा ये भी है कि गुरुवादी भागा नहीं वो भारत में ही कहीं छिपकर बै सर जी को डाई उसंस्थान के साद उसंतो और संगीत के मशूर गायत्री देवी घराने के मिले जुले अशिरवादों से रुद्रावती को जुडवा बच्चे हुए पहली बच्ची है राधिका और दूसरी बच्ची जोतिका मंदुरे के एक फंक्चन में अपनी दोनों बच्चीों के साथ चीव गेस्ट बनकर गई हुई थी रुद्रावती जी अचानक वहाँ पर दंगा हो गया उस वज़े से वहाँ पर स्पेशल फोर्स को बुलाकर पानी के बोचार मारे गए तब भी भीड कम नहीं हुई फिर मंत्री जी के कहने पर आस्मान में गोलिया चलाई गई एक मिस्फायर की वज़े से गोलिया कर रुद्रावती जी को लगी और वो बेचारी मर गई अब इ निमा की तरह बन सके इसलिए उसने संगीत और पायल को अपना लिया राधिका शूटर जोतिका डैंसर अब कर दूंगी दीदी को मारने की बात कहने की आपकी हिम्मत भी कैसे हुई अइंटी आइंटी एसब अप मत कीजिये आइंटी लागने से कहिए ना अइंटी इसने कहा आपसे किसने कहा आपको दीदी को मारने के लिए बताये मुझे बताये मैंने कहा राधिका को मुक्ते दिलवाने के लिए कहना पड़ा आंकिल इसा कहते हुए आपको दया नहीं आई देखा जाए तो राधिका कपकी मर चुकी है बस नाम के लिए सिर्फ उसकी सांसे चल रहे हैं अगर उसके शरीर का दान कर दिया जाए तो जिंदगी और मौत के बीच जोलते हुए कुछ लोगों की जान बचाई जा सकती है मैं राइब डॉक्टर एक्जैक्ली सर्थ हाँ डॉक्टर तुम्हारी पर्मिशन का इंतजार कर रहे है साइन कर दो बेटी साइन कर दो हाँ पेंसिल से माग किया हुआ है वहां पर है जोटिका जोटिका क्या कर रहे है उसे मरने नहीं दे रहे हैं हॉस्पिटल में पड़ी हुई जिंदा लाश को देखकर मजा लेने वाली साइडिस छो तुम्हारी आइसियू कौन है यह बखबख कर रहा है ससूर जी है जोटिका और विजय की अगर शादी हो गई होती तो यह जरूर जोटिका के ससूर होते है जलो तुम्हारी जालो आफिसर नमस्कार आयम कुमार स्वामी संगीत साहित्यमहान संगीतकार कुरंदई कुमार स्वामी सैफुद्दीन रह्मान आईपिएस राधिका के केस की जाच करने वाले ओफिसर एंकाउंटर स्पेशलिस्ट तुम्हारे एंकाउंटर की स्पेशलिटी के बारे में बताएं तो गुलोरिफाइग क्लर एम आ राइट मिस्टर साहित्यमहान स्वामी किस लिए जोतिका के लिए राधिका में इतनी दिल्चस्पी ले रहे हां तो फिर जोतिका कल मेरे घर की बहु बनकर आने वाली है देखे मरसी के लिंग कोई इतना बड़ा गुनाह नहीं है आप भी जोतिका को समझा सकते हैं बेल्जियम और हॉलेंड जैसे देशों में यह आम बात है हाँ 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 हम जी रहें तमिल आडु में प्यार को और कल्चर को इज़द देने वाली मिठ्टी में मालूम है ना इसलिए हमने सोचा है कि हम राधिका को बेल्जियम लेकर चले जाएंगे वहाँ पर हम विदाउट एनी कॉम्प्लिकेशन उसे मर्सी किलिंग दे सकते हैं किलिंग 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 इस शब्द से तुम्हें बहुत ही जादा प्यार है ना राधिका कुमार ने का जो जुनून है तो मैं वह अभी तक खत नहीं हुआ है अंदर से तुम बहुत बड़े खलना एक हो और दुनिया के सामने अच्छे बच्चे की तरा एक्टिंग करते हो बहुत ही शरीफ इंसान बनते हो येस आप रियली अप्रोटेक्टर आइम देटेक्टर कातिल चाहे कोई भी हो कितना भी बड़ा रुस्तम हो वो मुझ से कभी नहीं बच पाता नमस्ते सर्थ प्लीज बैठ ये सर्थ बैठ जाओ सुरी सर्थ आपको तक्लीफ दी इसके लिए माफी चाहता हूँ आपको एक बड़े हाथसे से हम लोगों ने बचाया है तू कौन होता है मुझे बचाने वाला पहले अपने आपको बचा ले डिपार्टमेंट से तुझे फैंकने वाले हैं पहले तू अपने आपको सेफ कर प्लीज से डाउन सर्ट टेररिस्ट को छोड़ने के बाद उस्तादी दिखा कर मुझे इंक्वारी में बुला रहा है तू से पकड़ कर मेडल लेने के लिए सोच रहा था उससे पहले ही वो फरार हो गया और तू पढ़ गया चक्कर में तेरे साथ तेरा एंपी भी पढ़े क्या रिपोर्टर यामिनी जिसे मारने के लिए अलेक्सेंडर साहब ने मुझसे मुझसे कहा था और उन्हीं के कहने पर मैंने उसका कतल किया वाईगा एक्सप्रेस में मैं विलूपुरम में चड़ा उसका कतल करने के बाद मैं तृची में उतर गया कसमसे सर मैं जो कह रहा अवाल एक दलाल की आवाज है मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा यह क्या बोल रहा है तुछ अटेक मनी यामिनी को धका मार कर उसकी हत्या करने के बाद किसी ने किसी को सेल्यूट मार कर दिखाया उसको थोड़ा रिपेट करकर दिखा रिपेट करके दिखा कम ओन तो वाद आए सर्थ सर्थ एक्स्क्यूज मी क्या है क्राइम नावेल है क्या सर्थ नहीं नहीं ऐसे ही पूछ रहा था नमस्ते नमस्ते आम काव्या योगा टीचर एक्चुली मेरी सीट सी के बीन में है वहां एक पागल है इसके उससे डरकर में यहां आ गई हूं पागल है मेरे अगले नौविल में ऐसा ही एक करेक्टर आने वाला है पागल की तरह कानी लिखने वाला हूं वह कहानी किसमें चपने वाली है सर्व अब गईब हैस पानी में यह तो बाल के काल निकाल रही है अच्छा आप योगा टीचर हैं अभी अभी आपने कहा अरे अभी कुछ दिन पहले मैंने कादंबरी नामसे कहानी लिखी जिसमें योगा टीचर से हीरो बे इंतहां प्यार करता है लेकिन क्लाइमेक्स में चाकू मार कर उसकी हत्या कर देता है ऐसा क्यों सर? वो क्योंकि मैंने नॉवेल को कौपी की थी ना और जिससे कौपी की थी उसके लास्ट के चार पेज दिमक खा गए इसलिए उसकी एंडिंग ढून रहा था और आपसे बात करके मुझे एंडिंग का थोड़ा थोड़ा आइडिया आ रहा है मैंने जिस जिस से डिसकस की उसमें कोई न कोई बाधा आकर मुझे डिस्टर्ब करती रही लेकिन आपसे बात करके मुझे लगा कि मुझे एंडिंग मिल जाएगी अगर आपने मुझे इसकी एंडिंग बता दी तो इसमें मिलने वाली रोयल्टी का एक हिसाब को दे दूँगा सर उस पेटी में सारी आप ही की कहानिया है अरे रे नहीं मेडम सारी कहानियों को तोड़ मरोड कर पेंड्राइब की तरह अपने दिमाग में रखा है वो पेटी ये जो सोया है ना इसकी है हेलो सर आप भी नॉविलिस्ट है क्या नो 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 नॉट इट अ सर मैंने जरूर आपको कहीं देखा है पर मुझे याद नहीं आ रहा है अभी आपनेरे साथ बात कर रही थी तभी तो आपने इनको देखा था ना सर जोक मत मारिये सर आपको जोक लगता है एरपोर्ट, एरपोर्ट पर मैंने आपको देखा है, करेक्ट है ना सर? नॉनसेंस, फाल तुमें डिस्टर्ब मत करो, अपनी सीट पर जाओ, जाओ उसकी बात का बुरा मत मानो, कोई सब्जेक्ट नहीं है, फिर भी डेड़ घंटे से उस बुक में घुसा हुआ है इसी बिए चिड़कर तुमसे बात कर रहा है, अच्छा ठीक है, अब मैं सोने जा रहा हूँ, आधी रात को उठकर अचानक लाइट जला सकता हूँ तुम डरना मत काव्या, वो क्या है ना, कि आधी रात के बाद ही मेरे दिमाग का बल्ब जलता है दिल धड़के बार-बार, ऐसा नॉवेल लिखने के लिए किसी से मैंने एडवांस ले लिया है, और उसे देना है इसी सोमवार तक अगर इस नॉवेल को ट्रांसलेट करके उसे नहीं दिया, तो मंगलवार को एडिटर आकर मेरे सिर पर जूते मारेगा समझ गया, अगर मैं थोड़ी देर और बात करता रहा, तो आप जूते मारेंगे गुड नाइट, मैडम, सुनिए मैडम, लगता है यह आम हावस के दिन पैदा हुआ था साथ शाम जो मैं बोल रही हूँ ध्यान से सुनू इतने दिनों से जिस VIP को हम फॉलो कर रहे थे वो इस वक्त वाईगे एक्सप्रेस में ट्रैवल कर रहा है वो एरपोर्ट पर स्मगलर के साथ दिखा था तब से मैं उसको फॉलो कर रही हूँ अगर उसे एविडेंस के साथ मदूराई रिल्वे स्टेशन पर हमने पकड़ लिया तो हम उसे अपनी क्राइम डायरी प्रोग्राम में टेली कास्ट कर सकेंगे ओके तो तुम कैमेरा लेकर आ जाना क्या हूँ सर्अ अटेंडर को देखा क्या मैंने तुने देखा अंदर काफी ठंड़क है तो अच्छली वो वाइट कॉलर क्रिमिनल है स्मगलिंग उसका सेकंड बिजनेस है इस बाद का एविडेंस है क्या हाँ हाँ सब एविडेंस मेरे हाथ में है ओके मुझे कहां पर आना है और किससे मिला है ये बताओगे तुम मदुराय स्टेशन पर अपनी टीम के साथ आजाना ओके शाम यामनी मेरे पास एक और आइडिया यार डू वाट आज से शाम हाँ हुप हुप रभ सुर्णियों, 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 सुर्णियों! विली सुर्ड़ चॉआर गफा लो करे इन? प्लीज सेफुद्दीन एक्चली तु एक और गुना पर परदा डालने की कोशिश कर रहा है अटैक मनी यामीनी का कतल करने के बाद तुझे देख कर उसने सिल्यूट मारा था न तुने जो कतल करवाया था राधिका ने उसे देख लिया था आई विटनेस बन गई थी वो अगर उसने गवाई दी तो तुम दोनों इस केस से बच नहीं पाओगे ये सोच कर राधिका को भी तुने मार डाला है न एक कतल को चुपाने के लिए दूसरा कतल करने वाला अपराधी तू ही है इस जत के साथ इस स्टेटमेंट पर साइन कर दें साइफुद्दीन साइन कर स्टेटमेंट पर आएए महाराज जी आए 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 सर जी यह भाई साहब है दुनिया के मश्रूर राइटर कनितीव कार मेगम जन्म तंजावुर का है परवरिश अमेरिका की और लिखते हैं सोने की लिस्ट यह सोने की पीड़ी से कार्टून फोटो के साथ हम लोग ही लिख रहे हैं और अब वो तेरी पीड़ी के साथ खत्म हो जाएगा भरत नाट्ट्यम लगता तुझे बहुत ही पसंद है थोड़ा पर कुछी पुड़ी हो तो मुझे बहुत पसंद है आपको चाहिए तो एक करके सारा लेकिन असल जिंदिगी में मैं कीड़े को भी नहीं मार सकता हूं सर तो फिर उसका कातिल कौन है अब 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 साहर उस दिन आवाज सुनने के बाद बी कूपे में भाग कर गया तो देखा कि वह पागल बालू हाथ में चाकु लेकर चिला रहा था सर हाद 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 लो एल हाद मुई धळसे हाद है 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 है...... हमने से एल है हमने से एल हाद झाल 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 उस दिन रात में मैं अपनी लवर प्रिया के बारे में ही सोच रहा था रात में नीद खुले तो देखा सब लोग सो रहे थे मेरे पापा ने मुझे जंजीर में बांद दिया था और ताले की चावी शट की जेब में रखी थी मैंने चावी को निकाला और ताला खोलकर प्रिया के केविन में जाने का प्लाइन बनाया इसे को कुछ पता न चली इसलिए मैंने धीरे से बाहर जाकर जाक कर देखा एक पागल कभी भी जूट नहीं बोलता जो दिमाग से सोच का नहीं बोलता वो दिल से हमेशा सच ही बोलता है बी केविन में जाकर राधिका का जिसने कतल किया वो ये बालू नहीं था उधर जो चल रहा था उस सब के पीछे वो सबकॉंशेस माइंड था अम आए करेक्ट डॉक्टर अजय नार्को एनलिसस टेस्ट में तुमने जो स्टेटमेंट दिया है कोट और पुलीस को बहुत भरोसा है उस पर तुम कातिल नहीं हो रिलाक्स सर जी क्रीमिनल भले ही चाकू से खेलता हो लेकिन पुलीस वाला अपने दिमाग से खेलता है उसके साथ जब भी कहीं पर अपराद होता है अपरादी अंजाने में वहां कोई न कोई सबूत जरूर छोड़ जाता है लेकिन उसने वहां चाकू के अलावा कौन सा सबूत छोड़ा उसी चाकू पर लगे कातिल के फिंगर प्रिंट्स अरे सरजी बहुत कंफ्यूजड हो रहा हूं मैं यह जो फिंगर प्रिंट्स है ना उसमें डॉक्टर अजय के भी हैं फिर वो पागल बालू है ना बालू उसके भी है और वो हीरोईन की दीदी अनुरादा के भी है अच्छा उस हिरोईन की दीदी का कैरेक्टर कैसा है अब मैं आपको इतना बता देता हूं कि अगर पैसे देंगे तो वह अपनी जान भी देदेगी अरे मैंने तुमसे कहा था कि जोतिशी ने मुझे बोला है कि तु अपना नाम चेंज कर ले नहीं तो यह सारी प्रॉब्लम्स आ सकती है लेकिन तुने सुना नहीं अब देखिए सब क्या हो रहा है तुम दोनों को कट्ल के जुर्म में अरेस्ट किया जाता है अगर तुमने सच्चाई नहीं बताई तो तुम दोनों को अंदर डाल दूगा बताओ वरना दोनों बेहनों को मदुरे जेल में डालकर कथक डांस करवाऊंगा उस दिन तुम लोग डंडिकल क्यों गए थे यह कोडाई रोड शूटिंग के लिए जा रहे थे कोडाई रोड पर तुम लोग उतरने वाले थे उससे पहले ही क्यों उतर गया है सर हमार पास कोडाई रोड तक ही टिकट थी लेकिन दिन डिकल में कोई रोड का काम चल रहा है ठाई गंटे लेट होगी ऐसा कहा गया था हमसे शूटिंग के लिए लेट हो जाओंगी इसलिए एक स्टेशन पहले ही उतर गई कि इस चाकु को भी देखा है यह वही चाकु है जिससे राधी का का कटल हुआ है औरे नहीं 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 दे था नहीं चाकु तो मैं वापस नहीं लिया था दिदी आप में वहापस नहीं दिया । मैं खोड़ दूण धूण कर परेशानु हो गई थी से लेकिन मुझे मिला नहीं तो अलगा तो किसी ने कखा लाइट मत आं कोरो किसने का उसी राधिका ने मैं उसके बार में कुछ नहीं जानती और वह बहुत खतरनाक थी पता नहीं उसके बैग में क्या-क्या रखा हुआ था सर उस राधिका का उगरवादी के साथ जरूर कोई संबंध रहा होगा सर हाँ कि अखियों में दल्धामुंदास हॉआ कि यह गिटार है क्या हो कि यह बंदूख है-पंदूख लेकर चल रही है पुलिस वाली है क्या अरे-अरे मुझे क्या करना है अरे अरे बेबी क्या हुआ तुम्हें बेबी क्या हो यह अभुका बालु का बाप कहां है वह किसी भुठे को देखा है यह अरे तुमने यह पर किसी चाम की नहीं कहां गया हो पूठेगा तीसी अंकल यहां वह मूचवला आदमी किस केबिन में है आपको पता है क्या वह पागल का बाप क्या अपना केबिन छोड़के वह किसी और केबिन में मैं अरे आप कैसी बाते करें आज अगर मुझे मिल जाए ना तो मैं उसे छोड़ू कि नहीं अरे तो जल्दी करो महरवानी करके उसे ढूंड़ो पता नहीं वह क्या कर देगा है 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 तोलसे मनी जिस केबिन में ठेहरी थी वहां पर कोई और शक्स भी गुसा था यह कहा जातिल है यू आदो ओनली आइविकनस सर यह प्री यह यह आप में गुसा था तेरा माख खराब हो गया क्या मैं सच बोल रही हूं सर यह जूर बोल रही है तुलसी मनी की जान लेने वाला फासी का ये फंदा उसी तरह का है जिससे गाउं में बैल को बांधा जाता है कलाक्षेत में पढ़ने वाली तुलसी मनी को ये फंदा बांधना आता है ऐसा हो नहीं से तुलसी मनी की इससे जान लेने वाला और ये फंदा बनाने वाला कौन है मुझे जानना है अटेंडर सुंदरम को नहीं पता हो ऐसा हो सकता है लेकिन गाउं में रहने वाले सुंदरम को जरूर पता होगा कि ये फंदा कैसे बनाया जाता है करूभब सरमेने कहाना के जुछ नहीं पाथ Haa कंबल में तेरे फिंगर्प्रिंट्स आया ये बात तो समझ में आती है लेकिन तुलसी मैंने की गरदन पट ते रे फिंगर्प्रिंट्स कैसे आए ये तू बता तूने क्यों तूल्सी मणी का कतल किया बता मैंने मैंने ही तुलसी मनी का कतली किया लेकिन क्यों किया तुने ये बता लड़की खूबसूरत लड़की और पैसे भाई लड़की उसके पास बहुत सारे पैसे सोना और जवारात होगा करके मैंने सोचा था कि ऐसा मौका मुझे बार बार नहीं मिलेगा उसे खत्म करके अगर वो पेटी उठा ली तो मैं करोर पादी बंद सकता था और मैंने बाथरूम जाने का टाइम देख गा है बंद सकता है झाल, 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 कर झाल, थाल धुझ हन्हां भगों, एक स உसे ंहांच को फॉग दीन पेप्सत्क उता एंहाई है ठीज में डॉन प्ली कान बिता जा गॉन छाप हे भ ע ness आपसचा हुश्त आो तेटी स्तरह्त कि अड़ ले अड़ रे लो अड़ मैं बाद बाद करता हूं सब्सक्राइब मुझे कुछ नहीं मालूम सर चल अंदर जा शरीप बन रहा है हां सर तुलसे मनी को जब तुने फासी पर लटका दिया उसके बाद तेरे पास एक फोन कॉल आया था और तुने उसे काट दिया यह कहके कि बाद में बात करता हूं सर वो मिस्ट कॉल था सर मिस्ट कॉल ना ना व मेस्ट कॉल नहीं ता मिस्टर सुंदरम मेसेज कॉल था सार मुझे कुछ नहीं बालों ज्यादा होशारी नहीं उसी नंबर से साथ बार फोन आया था और तुने एक बार फोन एटेंड भी किया था किया था नहीं सही बता लेकर मुझे कुछ नहीं पता सार तेरे लिए अच्छा होगा कि तू बता दे वो आदमी कौन है वरना फिर एक एसी एटेंडर एसी कार में एसी लगा कर सो रहा था इसलिए उसका दम घुड़ गया और वो मर गया कल के पेपर में ऐसा ही छपकर आएगा बता ये एंट गें उते इसलिए इनलड में और ये उसका है सो साथ्टेंगन जया जो दिल्ली में मिलते हैं नमस्ते नेता जी हां मान भंजन आओ उस वाइगाई एक्सप्रेस केस में कुछ डेवलप्मेंट हुआ कैसा डेवलप्मेंट सब अच्छा हो गया इंक्वाइरी ओवर कातिल को ही पकड़ लिया कौन है सुन्दरब अटेंडर सुन्दरब आपको मालूम था कि वह एक चोर है पिर भी आपने उससे नौकरी दिलवा दी हां यह आपने ठीक नहीं के अरे बेचारा तकलीफ में मेरे पैरों पर कीर पड़ा मैंने सोचा काम मिल जाएगा सुधर जाएगा बस और क्या आप राधी सुधर ना भीचा है तो आप जैसे नेता सुधर ने नहीं देखे खुदकुशी करने वाली तुल पुलिस आफिसर पर तुझ जैसे मुझरिम का हाथ उठाना बहुत बड़ा गुर्ण शैखुदिन क्या बकवास कर रहे हो तुम ये केस तुम्हें हैंड ओवर करने वाला मैं ही हूं वो तेरी एक चाल थी लेकिन काम्याब नहीं हुई क्योंकि पांसा कभी-कभी उल्टा भ तुम ने वो याद है कि नहीं देकिन उस दिन जब तु बोल रहा था तेरी आखों में मुझे कुछ और ही दिखाई दिया मुझे सच्चा ही लिखाई दिये अलेक्जेंडर रियलवेज भी मुझसे पदला लेने के लिए ही उसने ये खून किया होगा मेरे पापा नहीं मेरे मुझसी को वो तेरे अत्याजार बरदाश्ट नहीं कर पा रही थी इसलिए भागने का मन बना रही थी और वो जानती थी कि तू उसे उसके कॉलेज तक ढूंडवाएगा इसलिए तेरी आखों में धूल जोब कर वेगई एक्सप्रेस में चड़ का केस कत्ल करने की कोशिश इन जुर्मों के लिए आपको गिरफतार करेंगे तो आप चलेंगे हमारे साथ चलिए आपकी सेवा करवाएंगे आप कीकक का कीमीई तेर आपकी सेब्सक्राइभा है प्रम considering भीस हमें तेरे वाखों मेंगे दोव है तो आपकी साथ चलिए अए आपकी सेवादरीreso का reinforcing मैंज negócio क्तो है ? जानते हो जब तक कोई ठोस सबूत नहीं मिल जाता तब तक हम किसी को गिरफतार नहीं कर सकते हैं कौन है आप लोग सर जी प्रकाश बहुत बड़ा घर बनाया है इसने अपना करपरा वाली का छोटा भाई है बड़ा पेंटर है बच्चे हम यहां जोतिका और करपरा वाली से मिल ले आए हैं जोतिका यहां नहीं है तो कहा है वो अपनी बहन को देख रहे हैं हॉस्पिटल ग भज़ा खुए है पुछ तो क्या है निकित है बाते अभ गलेस्थ के नि अचंग होस्टिका आएए है चाहिएए बिचम को होस्तिका सम्य Bowl भीशने िनातत्का कि बोग तांड भान का लिखत नोखता न। unfortunatelyॉढ वाल confrontation तोदिका है अल मूफ़!!!! सभथ को जो दोको डलेक आपका ही नाम ना कविता आप रहे हैं यह कैसे संस्था को जोइन कर लिया प्रकार कौन है यह लोग पुलिस रादिकाल के बारे में पूछताच कर रही है बहन को मारने की सोच रहे थे इन्हें ससा ज़रूर मिलेगी कि कम्प्यूटर यह लैप्टॉप किसका है राधिका का है मनू सर वाई गई एक्सपेस धाई गंटा लेट है ऐसा राधिका ने फून करके आपको कहा था ना कहा था या नहीं नहीं कहा था आप जूट बोल रही है क्योंकि राधिका सुबह होने तक आपके साथ अपने फोन पर बात कर रही थी और इसका पूरा सुबूत है मेरे पास सर खून करने वाला अपने बचाओं के लिए ऐसा जूट बोल सकता है न सर इस बंगले के अंदर ऐसे जूट बोलने वाले बहुत सारे लोग भरे हैं सर और राधिका का कॉल लेस्ट हमने निकाल के देखा है और उस दिन रात को उसके नंबर से कोई कॉल नहीं आया था सर आपके पास कितने नंबर हैं मेरे पास मेरे पास दो नंबर है सर दो नंबर नहीं तीन नंबर है आपके पास वो यसा है वो प्रिपेड नंबर है सर और उ वो नमबर राधीका के हैंड बैग में कैसे गया वह ज़स्ट ऐस्ट बाद करना चाहती थी और तुम्हारी बातचीत किसी और को मालूम ना पड़े यही चाहती थी तुम्हे अपना दिमाग तो बहुत इस्तिमाल किया क्या चाल चली तुम्हें वैसे इंसान नहीं हुआ इस बात से मुझे कोई फरक नहीं पड़ता जब वो फोन गुम हो गया और मान भंजन ने पूछा तो तुमने यह बात क्यों चुपाई जान बूच कर ऐसा क्यों किया तुमने इस बात का कोई जवाब है तुमारे पास सर राधिका के इसी हालत है और आप हमारे उपर है ब्लेम लगा रहे हैं और टेंशन की वज़ा से मेरे सर में दर्द हो रहा है राधिका जब वैगई एक्सप्रेस में चड़ गई उसके बाद 113 मिनिट तक आप उसमें क्या बात कर रही थी और किस विशह में बात कर रही थी सवेरे के ठीक तीन बज़े वैगई एक्सप्रेस डिंडिकल के एक प्लेटफॉर्म पर आई ठीक धाई घंटे लेट साड़े पांच बज़े के बाद ही ट्रेन मदुरई के लिए रवाना हुई धाई घंटे तक ट्रेन में रुखने वाली राधिका अगर चाहती तो कार से सिर्फ एक ही घंटे में मदुरई पहुँच सकती थी लेकिन वो ट्रेन से उत्री ही नहीं उत्री नहीं या फिर उतरने से पहले ही उसे वो पापी उग्रवादी पता ने उसे कहां से फॉलो करता हुआ आया था राधिका को चाकु से मार कर उसने उसके रखे हुई बंदूक सोना जेवराथ सेलफोन सब कुछ लेके भाग गया सर्वो इस केस में किसी उग्रवादी का कोई हाथ नहीं है वो हम पुलीस वालों को बेवकूफ बनाने के लिए खेला गया एक नाटक था मदुराई से धाई घंटे में वो कातिल डिंडिकल पहुंचा और इसके बाद सारा काम करके वापस आ गया और वो कातिल इसी जगे पर माजूद है क्या है कान खोल कर सुलो वो कातिल खुद को कितना भी होशार समझे लेकिन वो हमसे बच नहीं पाएगा हमारे हथे जरूर चड़ेगा यह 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 रादिका की दवाईया है उसे क्या टेंशन सा सर रादिका ज्यादा घुस्सी और टेंशन में आ गई तो उसके नाक से खुना आदा था इससे भी निक निकाला है Mr. Safferty Sorry, मैं संगीत में बिजी था, दरसल मेरी आखों के सामने जो भी आता है वो सारे लोग संगीत के चाहने वाले ही होते दूसरी फील्ड से कोई आता है नहीं, I mean wrong notes अब आपके जैसे पुलिस वालों को म्यूजिक में इंटरस्ट होगा या नहीं नहीं पता वैसे कैसा लगा मेरा क्लास मैं अपने आपको ही भूल गया क्योंकि संगीत वाकई बहुत ही अच्छा था लाखों फ्रेंस की तरह संगीत और साहित्य के लिए और उसके महान उस्तादों के लिए मेरे दिल में हमेशा से इजथ रही है वहाँ बैटकर कोई कैसे गाता ए उसके सुर क्या है उसका थोड़ा बहुत ग्यान मुझे भी यह मिस्टर स्वामी उसके सुर कैसे है मैं जानता हूं Mr. कुमार स्वामी तुम्हारी पॉफरमंस एक्सिलेंट थी तुम चाहते हो कि मैं यही बोलू ना लेकिन पुलीस हुद्दी हम हर कलाकार को भी संदे के घेरे में देखते हैं मिस्टर सैफुद्दी तुमने मुझे और मेरे संगीत को नीचा दिखा दिया है ऐसा मत सोचना अगर तुम कुछ ऊठना चाते हो तो नाओ आम फ्री आम नौट फ्री तुम चाला किसे बोल के बज़ जाओगे ऐसा मसोचना हम फिर दोबारा मिलेंगे तब हम तुम्हारी क्लास रखेंगे लेकिन गाओगे तुम नहीं खाला किया बात है सार राइफिल क्लब में रादिका का लॉकर है ना हाँ जर है जर्णा उसकी इचाह भी लेकर आओ अभी लाती है मान मंजन हां भूली जर्व झार आओ हाँ एक शोटव कर दो हुआ कि शोटव कि पड़े हैंने पास्थ यह थे हैं धार वज़े अधार को भीट हेँ अधार को पर तो गटेया ङुछ अंदर जागर देखो को रहा हो की सर अंदर तो कोई नहीं है सर कोई था सर उसके मुझे मारने की कोशिश की छोड़ो ना इसे लगता है कोई वहम हुआ है इसे कोई वहम नहीं है अटेम्ट उमाड़ा जैसे तुम्हारी बेन को खत्म करने की कोशिश की गई थी ठेक उसी तरह तुम्हें भी जान से मानने की कोशिश की गई इस घर में तुम्हारी जान महफूज नहीं है यू बी कैफल मान भंजन पर एए कुछ नहीं दरो ऐसा तो सुना था कि किसी साप के दो मू होते हैं लेकिन किसी उस्ताद के दो चहरे होते हैं ये पहली बार देखेंगे तुम्हारा गुरू कौन है क्या मैं ये जानने की इमाकत कर सकता हूँ रादिका वो मदरई के हॉस्पिटल में कुमा में पड़ी और वहां से तुम्हें ये गुर सिखा रही है ना आप अभी यहां किस लिया है क्यों डिस्टरब कर रहे हूं मुझे मुझे देखते ही तुम्हारे सिर पर भूत सवार हो जाता है ना और ज्यादा बात की तो मुझे कुछ करना पड़ेगा वान मिनिट वेस्टरन कल्चर में जीने वाला तुम्हारा वो लड़का उसने मदुराई के पूल का गजरपेन्ने वाली जोततिकां से शादिय करने का फैसला क्यों किया था क्योंकि ऐसा जोतिका की माने मुझे कसम दिया था विजे के साथ जोतिका की शादी करवा कर उसे इस संस्थान का ट्रेस्टी बनाना चाहती थी वो अच्छा तो तुमने जो कसम खाई थी उसके कारण तुम्हारा लड़का जोतिका से शादी करने के लिए राजी हुआ है ना? अफ्कोर्स और इसलिए दहज में कुछ भी नहीं लेने का वादा किया था दहज क्यों चाहिए क्योंकि पूरे संस्था का पैसा निगलने का फैसला तो तुम लोगों ने करी लिया था नो, नो, जोतिका से शादी होने के बाद संस्थान की संपत्ति के मालकिन राधिका हो जाएगी एक्सेलेंट प्लान गायत्री देवी जिन्दा नहीं है राधिका भी नहीं रहेगी तो संस्था का पूरा का पूरा पैसा वो तो तुमें ही मिलना है ना जिस तरह से राधिका को खत्म किया उसी तरह थोड़े दिन में जोतिका को भी उपर जाने का टिकट दे दिया जाएगा जहां तक मेरा ख्याल है उस फैमिली के खिलाफ अगर कोई है तो वो तुम हो दिसमबर की पंदरा तारिक को फ्लाइट टिकेट के कैंसल होने के बाद वेगई एक्सप्रेस का टिकेट बनवाने के लिए कॉम बोलो था मैंने ही बोला था तो तुमने उस ट्रेन को क्यों चूज किया नाइट जर्नी थी हिफाज़त में रहेंगे इसलिए मैंने वेगई एक्सप्रेस डिंडिकल में धाई घंटा लेट है ये मालूम पढ़ने के बाद ही तुमने उसमें टिकेट बोक किया ट्रेन लेट आने वाली है इसका फाइदा उठाते वए तुमने एक प्लान तैयार किया और उसका कतल किया ट्रेन जरूर लेट आए थी लेकिन ये सिफ़त दिन कभी लेट नहीं होगा I am on the right track and right time जैसे बच्चे को आस्मान में चांद दिखा कर कहा जाता है कि उसे चांद पकड़ कर दे दिया जाएगा ठीक उसी तरह विजे को भी कुमार स्वामी करपावली और तुझे उल्लू बनाया जा रहा है बड़े प्यार से विजे को तेरा लवर बताकर उसकी आड में संस्था का पैसा हडपने वाला वो शैतान न तो अच्छा लवर हो सकता है और नहीं अच्छा पती हो सकता है कैनाडा पुलीस कल उससे पूश्टाश करेगी क्यों दिसंबर की पंदरा तारीख को विजे के चन्नई एरपोर्ट पे आने का प्रूफ मेरे पास है उसी दिन राधिका को मारने की कोशिश की गई विजे मुझे बताए बिना चन्नई आ ही नहीं सकता और आखिर वो राधिका को क्यों मारेगा सर्थ मुझे डॉक्टर अच्छे के उपरशक है उसकी मेरी बहन के साथ पहले एक प्रॉब्लम भी हुई थी कब होई थी छी महीने पहले पलनी में एक डांस प्रोग्राम था मे करने के बाद मेकप रूम में अच्छे और उसके फैंस मेरी बहन से क्या कहा तुने मेरी बहन को देखकर तुझे उसे किस करने कामन करता है अब तु मेरा यह थपड मरने तक नहीं भूलेगा और आज के बाद अगर मुझे दिखाए दिया तो काट के रख दूँगी तुझ दॉक्टर जॉगिंग कर रहे हैं क्या लगता है चर्वी कम कर रहे हैं वैसे चर्वी कम करने का इलाज मेरे पाक इस इंजेक्शन में इतनी ताकत है कि घोड़े को मारा जा सकता है तो तुझे लगा दूँ यह इंजेक्शन चौड़ दो ठीक अन्यक्शन को डाट वाट प्रफी कुसार भी हेए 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 मुझे बेज़द किया थाना तुने अब बेज़द कर मुझे देख अब तेरा अखियर खत्म आप हेए अब नहीं बचेगी तू हेए भी केबिन में सीट से बरामद हुआ चाकू है ये और बता दूं कि राधिका को इसी चाकू ने मौत के घाट उता रहा था इसके बाद भी तुम चारों मिलकर ये कह रहे हो कि ये चाकू तुम्हारा नहीं है तुम लोगों को पागल लगता हूं मैं बी केबिन को इन चारों डॉक्टरों ने मिलकर एक आपरेशन थियेटर का रूप दे दिया मेडिकल साइंस ही नहीं बलकि फॉरंसिक साइंस भी जानने वाले कातिल हो तुम लोग तुम चारों लोग क्लासमेट्स हो न तो अब तुम चारों एक साथ मिलकर जेल में घट्टी पीजना हूं हलो अंकिल दीदी की हार्टबीट सुनाई दी आपको अब वो फिर से नॉर्मल लाइफ में आ जाएगी ऐसा मुझे यकीन हो गया है बहुत चल्दी वो बात करने लग जाएगी अंकिल जो डॉक्टर उसका ट्रीट्मेंट कर रहे हैं उन्होंने वादा किया है कि वो उसे ठीक कर देंगे वो बहुत चल्दी ठीक हो जाएगी और सब कुछ नर्मल हो जाएगा मुझे पूरा यकीन है ठीक है अंकिल मैं बात मे आएगी पूल जाएगी नर्मल कारि और से प्रहस्ते कर सकतव है इस अच्छानें कर दो में अच्छाने राधिका है देखने आएगी गारता कि आएगे पूल जण कर अचिक झालक हो था जाएगी दौक का ज़ राधिका यहे ठीका अच्छाने लिझक्वम आगी एपान सा कि यह स्रushव श्रushני किया हुआ U भूल इस ने तेरी बहुन को माने के पहले बीद कोशिश की थी वही लोग उसला अंकल का स्टेक्पेंट से भोगे दरसल राधिका की बॉड़ी में जोतिका के प्यार की वज़े से हरकत दिखाई दे रही है और उसकी हरकत को देख कर जोतिका उसे जिल्दा समझ रही है राधिका बोज की तरह है इसलिए संस्थान के सभी लोग चाहते हैं कि ये मर जाए इसलिए संस्थान ने फैसला लिया है कि राधिका के लिए ओनर किलिंग ही एक मात रास्ता है इसकी जान लेने में कोई गुना नहीं है कुमार स्वामी तेरी बहन को मारने की कोशिश करते वक्त रंगे हाथों पकड़ा गया तेरे साथ जो भी लोग है अच्छे नहीं है बहुत टेंजरिस लोग है सर इंस्पेक्टर मान भंजन बोल रहा हो सर हां बोलो सर हाथसा हो लेकि दिन सुबह साड़े चार बजे से लेका साड़े पार्ट बजे तक डिंडिकल रेलवे स्टेशन के पार्किंग में सोई हुई एक औरत के पैर के उपर से कोई गाड़ी जड़ा कर निकल गया है गाव के पुलिस चौकी में यह कंप्लेंट दर्ज हुई है सर जब यह कंप्लेंट बुक हुई उस समय वाए गई एक्सप्रेस धिंडिकल रेलवेर प्लेटफॉर्म पर थी खून चोरी और डखेती की वार्दातों की सारी रिपोर्ट्स मेरे पास भेज देना ठीक है सर इसी ने पैर पर गाड़ी चड़ाने की कंप्लेंट लिखवाए थी यह कैसे कैसे सकते हो गाड़ी चड़ने से अक्सिडेंट हुआ था मैंने खुद अपनी आखों से दिखा यह तो मैं किनारे हो गया वरनाव स्पीड इतनी तेज़ दी कि वह खुद मुझे भी खीच के ले आते सार यह उस गाड़ी से निक लाइब डेंस टूटी हुई हेडलाइट गाड़ी का कलर क्या था गोल्डन कलर था सार गाड़ी का नंबर देखा गाड़ी का नंबर नहीं देखा सर मद्दूरई से डिंडिकल जाने वाले रूट में आमबकान आड़ू नामका एक कौन सा कण सा हाड़ी को हाड़ी को पुशलिए पार इस तरह जाने जालू जाओ नं ये देखा एक अधिकर्टे मार खु़ाह अधिकल देखो हुँझाब दिलेंगा वाल जाओ सब तरह जलो कि अधी ये धन भी मिला है सर घ्टाओ अ है अरे बाप रे देखा सर जी जिस दिन हाथसा वा उस दिन अब अवस्या थी इस गाउं की उसे अच्छी तरह से जानकारी थी इसलिए वो इस तालाब के किनारे सारे रेविडेंस फेक कर गया है सर सर मोबाई हाथियार सर जी सर मंकी कैप सोनो सर सस्पेक्ट 424 सबके जांच करवा है सर वही जो वैगई एक्सप्रेस में थे फिर वो डॉक्टर सर उन सारे लोगों का भी टेस्ट किया जाना ज़रूरी है सबके अच्छे से जांच करो उस दिन वैगई एक्सप्रेस निकली थी ठीक उसी वक्ट पर एगमोर में जिन लोगों ने अपना सफर शुरू किया था उनका डीटेल्स चाहिए उसके बाद हम असली कातिल को खाराम से पकड़ देंगे सर जी सबको पूछताच करने के लिए ट्रेन में तो चड़ा देंगे लेकिन वो गुर्वादी तो बच गया ना उसे मैं कहां जाकर पकड़ू वो तो देश चोड़ कर भाग गया ना सर जी है भगवान रेल सफर के डीटेल से हमें पता चलेगा कि वो आखिर है कौन कि वो ही वाई गई एक्सप्रेस वो ही एसी कूपे और वो ही पैसेंजर्स वो ही पागल क्या कर रहा तहीं नहीं नहीं ऐसा लगता है कि यह अपर पूछताच की साथ-साथ मर्डर भी होने वाला है उसके बाद पॉलेग्राफ टेस्ट में पता नहीं किस-किस का भंड़ा फूटने वाला है इस टेस्ट में खूनी बच नहीं सकता सर सर महर्बानी करके मुझे इस तरह मत देखिये सर रोम रोम काप रहा है सर मुझे तो उस उगरवादी पर ही शक है सर मेरी जिन्दगी तो उड़ते हैं बालों की तरह फिसल गई तुम लोगों को आज पता चल जाएगा कि कातिल तुम ही हो इसलिए जाकते रहो और हाँ कल सोबह तक तुम लोगों के हाथों में हातकटी होगी माइंड टुम बोली सर अरेस्ट कहा किया है हारेस्ट वारेस्ट कुछ नहीं किया है सर बेबी मदुराई के एक फंक्ष्न में चीफ गेस्ट बन कर जा रही है ट्रेन में बेबी को कोई भी तकलीफ ना हो इसलिए हम लोग सेकुरिटी को लेकर जा रहे हैं मेरी बात सुनिए सर अब मेरी बात सुनिए वह अफ़ा है मैं आपको बात में फोन करती हूं सर ओके ओके सर में पूछेंगे तो कोई बात नहीं कि पता नहीं क्या हो कुछ ने भगवान को याद कर रहे हूं सर्वान इधर रहे है उधर क्यों बुला रही हो किसी खजाने के इफाज़त करने वाले भूत को बहुत टेंशन होता है लेकिन कल से तुम लोगों को नहीं होगा और तू अकेली रहना सीख ले मेरी बहन की ये हालत करने वाला वो इंसान वो इसी केविन में है और अपने साथ ही है कातल के आसपास ही हूं मैं भी बिलकुल पास मैं सर सच में मैंने वो खून नहीं किया सर और वैसे भी इतनी बड़ी जिम्मेदारी का काम मुझे कौन देगा वैसे भी मैं एक डम्मी पीस हूं सब खून करके बच जाना दो प्रोफेशनल लोगों का काम होता है आपके पास तो बहुत पेंडिंग केस होंगे उस केस में इस केस को मिला कर दोनों की फाइल एक साथ बांद कर मोटी फाइल बना कर इसे क्लोज कर दीजिए वैसे भी तो सब लोग यही कर रहे हैं ना आप ऐसा करेंगे तो प्रोमोशन हो जागा लेखक कान खोल कर सुन ले तेरी कहानी में अब तक जो टर्निंग पॉइंट नहीं आया है वह आज इस ट्रेन में आने वाला है गई बहेंस पानी में प्रोमशन है क्धैस क्वाच है क्वाच जाया क्वाच है क्वाच है काम अर्गेटे, कितने टाइम लगा दिया, मारो उसे, मारो बचाओ, सबुटेर कितने तो, सं Pinterest. कितने कितने एगाँए में ऑ 오ने कितने कितने हैं तो झाँशू अगर sen सुच सक्षो चाँशू कर दो सबुले! सबुले! कर दो हाई! हुआ! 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 वेगा एक्सप्रेस में जो तीन कतल हुए हैं वो तूने नहीं किये यह मुझे अच्छे से पता है और लेकिन अगर kinda तूझे कोट में प्वेश किया तो तेरा वहा पर क्या होगा बता ये वकील वह वकील और फिर सुनवाई तुझे इस कोट से उपर वाले कोट में भेजा जाएगा वहाँ से तेरा मामला दिल्ली Biz पर चला जाएगा इसी तरह तुद्धूगा था ना मुझ पर जो देखा क्या हुआ तुम यहां गेट पर खड़ी होकर क्या सोच रही हो पॉलिग्राफ्ट टेस्ट बहुत जरूरी है कैसा हां लगता तो ऐसी है राधी का जब ट्रेन में थी तो वहां से उसने फोन पर तुम से बहुत देर तक बात की थी ना तो एक बात बताओ भैर कि ट्रेन धाई घंटा लेट है यह बात उसने तुम से कही होगी सरस्था में किसी को पता चले बगैर उस दिने कार सुबह साड़ तीन बजे वहां से पाहर गई थी और उस कार का कलर था गोल्डन बेज राधिका को रिसीव करने जाने वाली वो कार मुदराई से दिन्डिकल के रास्ते में किल्ली कोला तिल पर रुकी थी राधिका का आइकार्ड और उसका सेलफोन, गन, ब्लांकेट और मंकी कैप सब पानी में फेंकर गया है वो कातिल उस कार को चलाने वाला वो कातिल कौन है उसका इविडेंस हमें मिला है कौन है तोबह तो ही वो कार चला रही थी मैं नहीं सर, मैं तो अस दिन कहिं गई नहीं ति THIS इसरी कहा कि मैंने कार चलाई प्रकाश, सुनना चाहोगी द्रादिका को पिकप करने के लिए में तीन बजने लेडिए हो रहा था तब इस संसत aspects ब्यफतर को कार को पाहर जाते खूए देखा तू ही है उस दिन अंधेरे में तू बिना किसी को बताये संस्था से निकली और एक कतल करके वापस लोट आई तुझे क्या लगा कि तू कभी पकड़ी ही नहीं जाएगी है ना नहीं से येस, यू आर दो अल्ली किला कातिल तू ही है कावी तेरे पास सच्चा ही कुबूल करने के लावा और कोई दूसरा रास्ता नहीं है मैं जान गया हों कि कातिल तू ही है हाँ से मताईए क्यों कि यह तूने कोटूर संस्थान को बचाने के लिए मैं विजय के साथ शादी करके अगर अपना देश छोड़कर कैने रा गई तो संस्थान के सारे हग उसे मिल जाते और संस्थान की अकेली बारस होने के नाते वो उसे बेचना चाहती थी इसलिए शादी के फैसले के बाद उसने संस्थान को बेचना डिसाइड कर लिया और पूरे संस्थान को मल्टी नैशनल कंपनी को बेचने के लिए चिन नहीं गई थी हमारे खांदान की निशानी को मैं ऐसे हाथों से कैसे जने देदी सा इसलिए संस्थान को बचाने के लिए उसे मौरने के सिवा मेरी पास और कोई रास्ता नहीं था इसलिए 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 मैंने उसे मार दिया तुझे आक्टिंग वाकई बहुत अच्छी आती है लेकिन तेरे दोनों चरे साफ साफ नजर आते हैं जोतिका कातिल नहीं है कातिल तू है और तू है राधिका मेरे सामने जो जोतिका बनने की आक्टिंग कर रही है वो असल में बहुत ही कमाल की शूटर राधिका है राध वेगई एक्सप्रेस में चेननेई से मदुरई आने वाली तू ही है उस समय भी तुने मुखोटा बदल रखा था ये निकल स्टेशन पर अपनी बेहन को बुलाने वाली भी तू ही है येस उस दिन वेगई एक्सप्रेस में जो हुआ था वो अदला बदली थी लंडन में जुडवां पैदा होने के बाद बढ़ी होकर क्रिमिनल बनने वाली ग्रे ब्रदर्स की जिंदगी के बारे में पड़ था उसी तरह खुद की बेहन को मारने वाली राधिका है जो मेरे सामने घड़ी है नो, नो, नो मैं राधिका नहीं हूँ उसे क्या प्रब्लम है? वो, सर, राधिका को ज्यादा टेंशन या गुस्सा आ जाता है तो उसकी नाख से खुण निकलता है येस तेरे खुद के खुण ने ही तेरे खिलाफ सुबूत दे दिया उस दिन वेगाई एक्स्प्रेस के बी के बिन में जो खुण पड़ा था वो बी पॉजिटिव था जोतिका का ब्लड गुरूप भी बी पॉजिटिव है लेकिन राधिका का ब्लड गुरूप ए निकेटिव है ऐसा पास्पोर्ट कहता है ये तेरे खलाफ मिला हुआ पहला सुबूत है बड़ी बहन ने अपनी चोटी बहन का कतल किया है और बड़ी बहन चोटी बहन की एक्टिंग कर रही है इस केस में जो दूसरा सुबूत मुझे मिला है वो है ये कतल किसी और आदमी ने किया है ऐसा दिखाने के लिए जो तीका का होट तूने काटा और उस पर ठूग दिया उस दिन रात को मैं संस्था में आया था राफिल क्लब के लॉकर की चाभी मांगने के बहाने तेरे दात का साइज लेने के लिए जो तीका के होट में कटा हुआ दात का निशान और मनु के हाथ में दात का निशान दोनों का साइज एक ही है तेरे खलाफ ये एक पक्का सुबूत है इस से साबित होता है कि कातिल और कोई नहीं बलकि तू ही है ये बता कि ये कतल करने के आखिर तुने सोची क्यों मेरी आंकल कुमार स्वामी का बेटा है वच्पन से ही मैं उससे बहुत प्यार करती थी सा उसके बिना मैं अपनी जिन्दगी सोच भी नहीं सकती इससे पहले कि मैं अपनी प्यार का इजहार करती आंकल ने आकर बताया कि विजय जोतिका से प्यार करता है और उससे शादी करना चाहता है, मेरे सारे सपनी तोट गए, मैं विजय को किसी और के साथ कैसे देख सकती थी, इसलिए मैंने आंकल को समझाने की कोशिश की, और वो मेरी बात माने ही नहीं, मैं इस गुस्से को परताश्ट नहीं कर पाई, और उसे मार डाला, ये सा, शी मेड मी अकिला, मेरी बेहन को डेंडिकल से पिक अप करने के लिए, मैं कैबिन में उसका इंतजार कर रही थी, तुम जी कोने रादिका, क्या हुआ, तुम्हें आते भी किसे ने देखा तो नहीं, नहीं, लेकिन क्यों, तुलहन को शादी का अडवांस गिफ्ट देने जा रही हूँ, क्या हुआ रादिका, क्या हुआ, विजे को मैं प्यार करती हूँ, सालों से, और तु शादी करना चाहती है, जब से मैंने सुना है, तुम्हारी और विजे की इंगेजमेंट होने वाली है, तब ही मैंने सोच लिया, कि तुम्हे मार कर खुद कुशी कर लोगी, लेकिन मैं मर गई तो मेरे विजे का क्या होगा, इसलिए मेरे प्यार के लिए तुझे अकेले ही खुर्बानी देनी होगी, क्योंकि तेरे जीती जी वो मुझसे कभी भी शादी नहीं करेगा, तो तेरा मर जाना ही अच्छा है, अधिका शुपरदा मुझे, अधिका तुझे क्या करी हूँ, रादेका, रादेका प्लीज, तुझे छोड़ दिया, तो विजे मुझे नहीं मिलेगा, क्योंकि वो तु तुने कलती कर दी तुने कलती कर दी, तंवादे, कोसी दूहर थो को हCra HOLOGस, को हरिया। कोई मेरा प्याची नहीं सकता और इसलिए आज से मैं राधिका नहीं जोतिका हूं मिस्स जोतिका विजय आज से मैं सिर्फ नाम से ही नहीं हर तरह से जोतिका बन गई हूँ हाँ मेरी चोटी बेंग को मैंने ही मारा है प्यार का मतलब होता है जिससे प्यार किया जाए उसके लिए खुद को मिटा दिया जाए लेकिन तुने खूल कर दिया क्योंकि तुझ जैसी औरत प्यार का मतलब कभी भी ने जान सकती जिस प्यार के लिए मैंने खून किया उस प्यार को भी नहीं पास सकी मुझे कोई माफ नहीं करेगा बहुत बुड़ा पाफ किया है मैंने और उस पाफ के लिए उस बाप के लिए मुझे सज़र मिलनी चाहिए मिलनी चाहिए एक लड़की के आवसू देखकर एक पत्थर दिल इनसान भी पिघल जाता है लेकिन अपने प्यार के लिए अपनी बहन का कतल करने वाली तुझ जैसी को कोई माफ नहीं कर सकता तु माफी के लायक नहीं है प्यार में जान ली नहीं जाती दी जाती है असली प्यार करने वालों को दुनिया की कोई भी ताकत जुदा नहीं कर सकती इसलिए तुने इतनी कोशिश कर ली फिर भी जोतिकार विजे साथ साथ ही रहेंगे और तू प्यार के लिए हमेशा तड़ती रहेगी नहीं विजय सर्फ और सिर्फ मेरा है विजय को उससे शादी करते वे मैं नहीं देख सकती थी लाओ प्रीज देखो मेरी बास सुलो जोड़ दो मुझे मर जाने दो मुझे मेरा मर जाना ही अच्छा है मैंने अप्रीप्यार के लिए अप्री बेहन को मारा मैरा मर जाना ही जीख है तुम मेरा प्यार मुझे दूर होगी अब मैं जीखर क्या कहरोगी मैंने यहीं देखी मुझे जोड़ दीजिए मुझे मरने दीजिए तुम काड़ नमबर 12631 वाइगे एक्सप्रेस प्लाटफॉर्म नमबर 3 पर आ गई है आप यूग-यूग जी होगे सर अपने मेरे पच्चे को पच्चा लिया सर मेरी बीबी आपकी बारे में बात करती रहती है सर अब आपको कभी नहीं भूलेंगे सर इस सर के पैड़ जूग है नहीं असली कातिल को पकड़ने के लिए मुझे थुड़ा सखत होना पड़ा लेकिन यह मेरा फर्स था अब तो माज़ा दो जाओ सब कुछ ठीक ठाक से हो गया आपका बहुत बहुत थैंक्स सर आपके साथ हमें एक फोटो निकलवानी है सर प्लीज हमारे एक फोटो खिचिए अरे आजा ना यहां आजा रेडी तैंक्यू वेरी मुझ सर आपको हमारे घर पार्टी में आना है ठीक है अरे चल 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 दी चल मुझे कावर लेकर जाना आपने चलता हूं सर आपको तो पता ही है कि मैं एक टीटी हूं तो क्या मैं इस्टेन में जा सकता है